आप सबी को जै मसी की आज हम देखने के लिए जा रहे हैं एक सुबेदार का विश्वाइए सुबेदार का एक सेवक जो है लकवा रोक से पीडित रहता है इस कारण से वो येशु के पास आता है उसकी चंगाई के लिए आएए हम इस कहानी को बाइबल के अंदर देखने के लिए जा रहे हैं और ये कहानी लिखी है मती रचित्सु समचार आठ अध्याई का पाँच पत से लेकर के देरा पत तक लेकिन हम कुछ बातों को देखेंगे और कुछ बातों को रहने देंगे को पढ़ने शुरू कर रहे हैं जब वबा कफर नहूम में आया तो एक सुबेदार ने उसके पास आकर उससे विनिती की सुबेदार येशु मसी के पास आकर के येशु मसी से विनिती करता है और छटा आयत में कहता है हे प्रभु मेरा सेवक घर में लकवा रोग से बहुत दुखी पड़ा है उसने उससे कहा मैं आकर उससे चंगा करूँगा जब सुबेदार ने कहा एशुमसी से कि मेरा सेवक बिमार है तो एशुमसी ने कहा कि मैं आकर उससे चंगा करूँगा लेकिन आठवा आयत में सुवेदार ने क्या कहा सुवेदार ने उत्तर दिया हे प्रभू मैं इसे योग्य नहीं कि तू मेरी छत तले आए परंतु केबल मुख से कह दे तो मेरा सेवक चंगा हो जाएगा क्योंकि मैं भी परादिन मनुशु हूँ और सिपाही मेरे अदिन है जब मैं एक से कहता हूँ जा तो वह जाता है और दूसरे से आ तो वह आता है और जब अपने दास से कहता हूँ यह कर तो वह करता है इससे हमें पता चलता है कि ये जो सुभेदार है कोई मामूली व्यक्ति नहीं है साधरन व्यक्ति नहीं है लेकिन एक उचे पद पर रहने वाला व्यक्ति है क्योंकि ये जिस किसी को आग्या देता है वो उस कारिय को करते है लेकिन आगे जब उन्होंने अपना सुबेदार ने अपना विश्वास को प्रगट किया तो येशु ने उसके बारे में क्या कहा देखिए तेरा आयत में तब येशु ने सुबेदार से कहा जा जैसा तेरा विश्वास है वैसा ही तेरे लिए हो और उसका सेवक उसी घड़ी जंगा हो गया Praise the Lord दोस्तो जब कोई व्यक्ति विश्वास करता है येशु मसी पर जंगाई उसके जीवन में आ जाता है इस सुबेदार ने येशु मसी पर विश्वास किया और उसका सेवक जंगा हो गया यदि आज हमारे घर में या हमारे आसपास में जिनसे हम प्यार करते हैं वो यदि विमार है तो हम येशु मसी के नाम से और येशु मसी से परातना करे उन से निवदन करे तो हम भी चंगाई को प्राप्ट कर सकते हैं क्योंकि येशु मसी आज भी जिनता है God bless you, परमेश्वर आपको आशीश करे